6.2 का क्वेश्चन नंबर थर्ड है मेरे पास। इसमें आ, कह रहा है इन द फॉलोइंग फिगर, ये फिगर दिया हुआ है, if L M parallel to C B, L M ये जो एल एम है, ये एल एम जो है ये पैरेलल है सी बी का, ठीक है, ये रहा सी बी है ना, ये एल एम और सी बी क्या है, पैरेलल है, and L N parallel to C D, L N जो ये जो एल एन है ये सी डी का पैरेलल है, ठीक है, ये इसके मतलब ये लाइन जो है ये इसके पैरेलल है और ये लाइन जो है ये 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 इसके पैरेलल है, ठीक है, ये इसके पैरेलल है। तो इसमें ये कह रहा है जो prove that A M by A N, A M by A sorry A M, ये रहा A M by A B, ठीक है, और A N by A D, तो A N by A D. इसमें क्या है गाइस, इसको करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ यहाँ पर। देखो जैसे हमने BPT theorem पढ़ा था, देखो हमने BPT theorem क्या पढ़ा था, BPT theorem जो हमने पढ़ा था, जैसे कोई एक ट्रायंगल है, जैसे एक ट्रायंगल है कोई, ठीक है, और इसका हमने पैरेलल लिया था, ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है और ये ई है। यहाँ पर डी ई जो है ये बी सी का पैरेलल है, ये हमने लिया था, D E parallel to B C हमने लिया था, ठीक है। तो इसमें BPT theorem क्या होता है, A D by B D, A D by B D equal to A E by A E by E C होता है ना। ये देखो इसका ये इतना बाय इतना का रेशियो, इतना बाय इतना का रेशियो आपस में इक्वल होता है। लेकिन इसमें एक और कंडीशन होता है, वो क्या होता है, एक कंडीशन होता है जैसे ए डी बाय, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ A D by A B, देखो ए डी बाय ये पूरा complete line A B, A D by A B equal to similarly A E by A C, A E by A C, ये भी होता है, ठीक है। तो ये भी होता है और ये कंडीशन भी होता है, मतलब देखो ये इसका हाफ हाफ का आपस में डिवाइड करने का जो रेशियो होता है उसका भी होता है, जैसे मतलब A D by A D by B D भी होता है और A D by A D by A B भी होता है। Similarly A E by E C होता है, लेकिन हम ए ई बाय ए सी भी लिख सकते हैं, जैसे मैंने ये कंडीशन यहाँ पर लिखा है, ठीक है। तो ये कंडीशन को फॉलो करना है हमें इस सवाल में। तो इसमें भी क्या करना है, वही जो कंडीशन मैंने अभी आपको बताया है वही कंडीशन इसमें ही फॉलो करना है, क्योंकि देखो इसमें क्या कह रहा है A M by A B, देखो ए एम बाय ए बी है ना, ए एम बाय ये कंप्लीट लाइन है ए बी, तो इसमें भी हम वही कंडीशन फॉलो करेंगे। क्वेश्चन देखकर हमें पता चल जाएगा कि किसमें ये कंडीशन लगाना है और किसमें जो BPT में पढ़ा था वो वाला लगाना है, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले मैं लिख दूंगा क्या, गिवन, गिवन that क्या क्या दिया हुआ, गिवन दिया हुआ, हुआ है देखो ए सॉरी एल एम जो है वो पैरेलल है सी बी का, और क्या दिया हुआ है एल एन जो है वो पैरेलल है सी डी का, ठीक है। ये चीजें गिवन है, तो आपको प्रूफ क्या करना है, प्रूफ that, proof that क्या करना है, ये सब क्वेश्चन करने का तरीका होता है। स्टार्टिंग में आप लिख लो क्या दिया हुआ है, क्या आपको प्रूफ करना है। तो ये आ गया ए एम बाय ए बी आपको प्रूफ करना है equal to A N by A D आपको प्रूफ करना है। बहुत ही ईजी सा क्वेश्चन है गाइस। देखो अब हम इसका स्टार्ट कर देते हैं सवाल करना, ठीक है। अब देखो सबसे पहले मैं देखो, आप देखो A M by A B, देखो A M by A B इस ट्रायंगल में, देखो इस ट्रायंगल में, इस ट्रायंगल में आएंगे हम, तो A B C in triangle A B C, A B C triangle में आपका गिवन है, क्या गिवन है, L M parallel to B C, ये क्या है, गिवन है ना। स्टेटमेंट देखो एल एम जो है वो बी सी का पैरेलल है, तो इसमें हम BPT theorem लगा सकते हैं, क्योंकि ये किसी भी ट्रायंगल में अगर दो साइड्स, एक साइड का एक बीच में जो लाइन होता है वो पैरेलल होता है, तो इसमें हम BPT theorem यूज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ क्या है, by BPT theorem, basic proportionality theorem का यूज करके इसमें आप क्या लिख सकते हो, देखो मैंने अभी भी आपको बताया क्या लिख सकते हैं हम, A M, A M, sorry, A M by A B लिख सकता हूं मैं, A M by A B, A M by A B equal to A L by A C, A L by A C लिख सकता हूं ना, ए एल बाय ए सी। देखो अभी इतना सा ट्रायंगल है, अभी आप ये आधा ही समझो, ये पूरा नहीं है, अभी आधा ही है, तो ये तो पैरेलल हुआ, तो मैं इतना बाय इतना बाय इतना लिख सकता हूं, मतलब A M by A B लिख सकता हूं और ए एल बाय ए सी लिख सकता हूं, लिख दिया मैंने, ठीक है। अब ये क्या हो गया आपका, ये आपका हो गया इक्वेशन वन, इक्वेशन वन हो गया। सिमिलरली अब आएंगे हम इन ट्रायंगल, अब इसके नीचे वाले ट्रायंगल में आओ, ए डी सी, ठीक है, in triangle A D C में, A D C, A D C triangle में क्या दिया हुआ है, देखो एल एम जो है, ये एल एन जो है वो पैरेलल है सी डी का, है ना, दिया हुआ ना L N parallel C D, तो मैं यहां पर लिख दूंगा L N parallel to C D, ये क्या है, गिवन है। तो इसमें भी हम क्या करेंगे, BPT theorem लगा देंगे, तो by, by BPT, by BPT क्या हो जाएगा, इसमें भी वही कंडीशन लगाओ आप, क्या कंडीशन होगा, इसमें हो जाएगा A N, A N by A D, है ना, यहाँ पर आ जाएगा क्या, A N by A D equal to, देखो ए अब, अब जो है ना ये आधा है, अब ऊपर, ऊपर वाला पार्ट जो है, ऊपर वाला जो ट्रायंगल है ये नहीं है, अब इतना सा ट्रायंगल है, इतना सा ट्रायंगल, ये और ये पैरेलल दिया हुआ तो इसमें BPT लगाया हमने, तो A N by A D और ए एल बाय ए सी लिख सकते हैं ना हम, ए एल बाय ए सी पूरा कंप्लीट, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ क्या, ए एल बाय ए सी, ठीक है, ए एल बाय ए सी हो गया। तो ये आ गया आपका इक्वेशन टू, इक्वेशन टू आ गया। अब आप क्या करो, देखो अब हम कंपेयर करेंगे इक्वेशन वन और टू को, तो from equation one and two we get, equation one और टू को अगर आप कंपेयर करो तो ध्यान से देखो, इसका आर एच एस क्या है, ए एल बाई ए सी, इसका आर एच एस क्या है, ए एल बाई ए सी, है ना, ए एल बाई ए सी और ए एल बाई ए सी, तो दोनों का आर एच एस अगर इक्वल है तो इसका एल एच एस भी इक्वल हम लिख सकते हैं। तो मैं ये मैं यहाँ पर लिख देता हूँ A M by A B equal to A N by A D, ठीक है, A M by A B equal to A N by A D. और ध्यान से देखो गाइस, यही आपको प्रूफ करना था, है ना, यही आपको प्रूफ करना था। देखो यहाँ पर कहाँ गया, ये रहा proof that A M by A B, है ना, सॉरी यहाँ पर ए एम, हाँ A M, A M by A B है, ए एम बाई ए बी और A N by A D, A M by A B और A N by A D, यही तो आपको प्रूव करना था, है ना। तो यहाँ पर लिख दोगे आप हेंस प्रूव्ड। बहुत ही इजी सा क्वेश्चन था, आप इसे ध्यान से देखना, इजीली समझ में आ जाएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ।